माओवादी पॉलिट ब्यूरो सदस्य प्रशांत बोस और उनकी पत्नी शीला मरांडी की गिरफ्तारी के विरोध में प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी ने Bihar समेत 4 राज्यों में बंद का आह्वान किया। और भाकपा माओवादी की Bihar, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़, उत्तरी प्रदेश सीमांत रीजनल कमेटी के प्रवक्ता मानस ने बयान जारी कर 23 से 25 नवंबर तक Bihar, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश में बंद का ऐलान किया। उन्होंने अपने बयान में कहा कि माओवादी नेता प्रशांत बोस, उनकी पत्नी शीला मरांडी पर बर्बरता, पुलिस यातना कर हत्या का प्रयास और चिरौली में पुलिस के द्वारा 26 मई को माओवादी की हत्या और कृषि कानून आंदोलन में मारे गए आंदोलनकारियों की मौत के खिलाफ 23, 24 और 25 नवंबर को Bihar, झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश में बंदी है। और इस संबंध में मुंगेर के आरक्षी अधीक्षक जग्गूनाथ रेड्डी जला रेड्डी ने बताया कि 3 दिवसीय नक्सली बंद को लेकर प्रशासन पूरी तरह अलर्ट पर है और लगातार सीआरपीएफ, एसटीएफ, कोबरा बटालियन और जिला पुलिस बल के जवान नक्सल क्षेत्र में छापेमारी की जा रही है और नक्सलियों के मंसूबे कामयाब नहीं होने देंगे। और मुंगेर पुलिस भी पूरी तरह अलर्ट मोड पर है और लगातार जांच अभियान और छापेमारी जारी है और कॉम्बिंग ऑपरेशन भी चलाए जा रहे। और इसी के तहत रविवार को मुंगेर के हार्डकोर नक्सली नकुल कोड़ा को धराहरा और सोमवार की सुबह हार्डकोर नक्सली संजय सोरेन की गिरफ्तारी हवेली खगड़पुर से हुई है। और वहीं Bihar के पूर्वी चंपारण जिला का हरसिद्धि थाना क्षेत्र में आई एक बारात को बिना दुल्हन लिए ही दूल्हा समेत वापस लौटना पड़ा। और वहीं बताया जा रहा है कि वरमाला के वक्त दुल्हन ने दूल्हे के साथ सूरत को देखकर शादी करने से इनकार कर दिया और जिस कारण बारातियों और गांव वालों से भरे शादी के पंडाल में हड़कंप मच गया। और लड़की के शादी से इनकार करने के बाद पंचायती और मान मनोबल की शुरुआत हुई, लेकिन दुल्हन नहीं मानी और खिलकार दूल्हा को बिना शादी के ही बारातियों के साथ वापस लौटना पड़ा। और पूरा मामला जिले के पहाड़पुर थाना क्षेत्र स्थित लोकहा पहाड़िया गांव का है। और यहां पर हरसिद्धि थाना क्षेत्र के सोहन पटेल के घर बीती रात बारात आई थी और बारात जब दरवाजे पर पहुंची तब उन्हें नाश्ता कराया गया और शादी के लिए लगाए गए शामियाने में ही वरमाला को लेकर सजाए गए स्टेज पर घर की महिलाएं दुल्हन को लेकर पहुंची और वरमाला शुरू हुआ और उसी समय लड़की की नज़र दूल्हे पर पड़ी तो लोगों के सामने ही उसने लड़के से शादी करने से इनकार कर दिया। और लड़की के अनुसार लड़का उसे पसंद नहीं क्योंकि लड़का देखने में सुंदर नहीं था। और लड़की की शादी से इनकार करने पर कुछ बाराती उसे समय लौट गए और लेकिन सामाजिक स्तर पर लड़की को मनाने का प्रयास किया गया, लेकिन लड़की नहीं मानी और दूल्हे को बिना शादी किए ही वापस लौटना पड़ा।
ठंड का प्रभाव अब पटना एयरपोर्ट से परिचालित होने वाले विमानों पर भी देखने को मिल रहा है और हाल के ही दिनों में पटना एयरपोर्ट पर रात में चलने वाले 7 जोड़ी विमानों को रद्द किया गया और देर रात को मुंबई, अहमदाबाद, दिल्ली समेत कई शहरों को जाने वाली विमानों को रद्द किया गया और 1 दिसंबर से नया विंटर शेड्यूल फिर से जारी होने वाला है और उसके बाद ही दिसंबर में विमानों की संख्या की जानकारी मिलेगी और विंटर शेड्यूल में विमानों की संख्या क्या रखी जाती है इसका अंदाजा तब लगेगा जब दिसंबर में शेड्यूल जारी होगा। और विमानों की संख्या कम होते ही पटना एयरपोर्ट पर यात्रियों की भारी भीड़ देखी जा रही और निश्चित तौर पर पटना में रहने वाले लोग जो देर रात तक अन्य शहरों खासकर दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु या मुंबई का सफर करते थे, उन्हें अब दिन के विमान से या शाम के विमान से ही सफर करना पड़ रहा है। और लखनऊ से पटना आ रहे मोहम्मद कामरान का कहना है कि मैं लखनऊ से पटना आया हूं और विमान का शेड्यूल ठीक ठाक है और कोई दिक्कत नहीं। और वहीं बेंगलुरु से भी आया था तो सही समय पर पटना पहुंचा था और फिर बेंगलुरु भी जाना है। लेकिन वैसे लोग जिन्हें अचानक से रात को दिल्ली जाना हो रहा है, वैसे यात्रियों को दिक्कतें हो रही है। और वहीं आपको बता दें कि पटना एयरपोर्ट से देर रात के विमानों को रद्द किया गया है और ऐसा इसलिए किया गया है कि कुहासे के कारण रनवे पर विजिबिलिटी कम हो जाती है और पहले से जिन लोगों का टिकट बुक था, विमानन कंपनी अपने दूसरे विमान में ही उन्हें हवाई सफर करवा रही है।